हेलो एवरीबन स्वागत है आप लोगों का मेरे यूटूब चैनल लर्म विर्ज देतीमन में यहां हम बात करेंगे पीजीटी और टीजीटी और इसके अलावा जो है करियर काउंसलर की जो वैकेंसी आई हुई है जहां पर पीजीटी में जो है मैट्स, कैमिस्ट्री, एकोनोमिक्स और कॉमर्स की वैकेंसी है और टीजीटी में इंगलिस, हिंदी, मैट्स और सोसल साइंस की वैकेंसी आई हुई है कहां से है यह विकेंशी, तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं, कहां से आई है, केंद्री विध्याले खुरदा रोड से आई हुई है, यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी आपका एक्साम नहीं लिया जाएगा, केबल और केबल आपका इंटर्व्यو होगा ततकालिक स शाक्षातकार और रिजल्ट भी फटापट आपके आ जाएंगे रिजिस्ट्रेशन डेट और टाइम वो 17-7-2023 ही है और यहाँ पर इन्टरव्यू भी उसी दिन आपका होगा तो उसी दिन जो है रिजिस्ट्रेशन है और उसी दिन जो है वो आप लोगों का यहाँ पर इंट तो चलिए हम देख लेते हैं यहां पर क्वालिफिकेशन जो है अगर आपने दो साल का पोस्ट ग्रैजुट एमे या मसी कोर्स किया हुआ है अपने सब्जेक्ट में तो आप यहां पर एलिजीबल हो साथ में जो है वा बीयड मांगा गया है ठीक है और आपको जो है मैं बता कंद्री विद्धेले में जो भी विकैंसी होती है वहां पर हिंदी और इंगलिस मीडियम दोनों ही स्टूडेंट जो है वो मीडियम हिंदी है तो भी आप यहां अपला करें और सेलरी जो है वो आपको अच्छी यहां पर मिलने वाली है तो यहां PGT Maths के लिए अगर आपने करेंगे यहाँ पर chemistry या बायो chemistry थी economics या applied economics या business economics थी तो आप PZT economics के लिए eligible हो जाते हैं, PZT commerce के लिए अगर आपको भढ़ना है तो यहाँ पर master degree commerce में मागी गई है, desirable qualification है knowledge of computer application, अगर आपको knowledge है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं, आपको आपके subject पर command होनी चाहिए, trained graduate teacher या नि TZT के लिए तो यहाँ पर दिया हुआ है कि bachelor degree जो है वो आपने 50 प्रतिशत अंकों के साथ जो है वो ली हुई होनी चाहिए, TZT English में, English आपने 3 साल पढ़ी हो, Hindi में हिंदी आपने 3 साल पढ़ी हो, maths में जो है वो आपने, यहाँ पर जितने जो subject है physics, chemistry, electronic, computer science, औ इ statistics, आपने bachelor degree में जो है इन में से कोई 2 सब्जेक्ट पढ़े होने चाहिए, TZT social science में आप देख लीजिये इन में से 2 सब्जेक्ट जिसमें history, geography जो है इन में से 1 सब्जेक्ट तो रहेगा ही, साथ में अगर आपने economics or political science जो है वो आपके BA में था, तो आप यहाँ पर eligible हो जात prophecy of teaching यानि पढ़ाने की जो prophecy आपकी हिंदी और English medium दोनों ही रहेगी, career counselor की आप देख सकते हैं, BSE psychology with certificate of diploma in counseling, तो आप यहाँ पर career counselor के लिए eligible हो जाते हैं, और इसी school में जो है वो अलग से बाल बाटी का teachers की वी vacancy है, जहाँ पर 12th मांगा गया है 50% marks के साथ, और 7 में जो है वो early childhood education ठीक है और जो है वो beard nursery ठीक है तो अगर आप eligible हैं तो आप यहाँ अपलाई कर सकते हैं, salary की अगर हम बात करें तो यहाँ पर PZT के लिए 27.500 पर मन्त आपको मिलेंगे, यहाँ पर TZT की post के लिए 26.250 पर मन्त मिलेंगे, चाहे कोई भी subject हो, career counselor की अगर हम बात करें तो 26. 23.250 पर मन्त मिलेंगे, PRT की जो है यहाँ पर कोई vacancy नहीं है और नहीं special educator PRT की है, ठीक है, तो PZT, TZT, career counselor की vacancy है और age अगर हम बात करें तो 18-65 साल है, तो यहाँ मैंने आपको salary भी बता दी, age भी बता दी और साथ मैं qualification भी बता दी, नीचे आएंगे थोड़ा सा आप scroll down कर लिए हुआ है, तो आप लोग जब interview के लिए जाएंगे, तो उसी दिन जो है इसी बायो data की जो hard copy है, इसको निकलवा के, इसको फिल करके और अपने साथ लेकर जाएंगे, interview जो है वो आपका हिंदी या इंग्लिस जिस भी language में आप comfortable अपने आपको महसूस करते हैं, उसी मे आप दे, ऐसा नहीं सोचना है कि आप जो है वो cbc board से पढ़े थे और आप जो है वो आपको इंग्लिस ही बोलना compulsory है, नहीं ऐसा नहीं है, तो ये page जो है वो आप screenshot इसका ले लें, जहां आपको ये पता चलेगा कि 17.07 जो है आप लोगों का interview है और form भी इसी दिन जो है व और आप ये देख सकते हो, खुर्दरा रोड जो कहां है भुवनेश्वर उडिसा में, तो सबसे उपर जो है वो आप देख रहे हैं, बालबाटी का admission notice है, और second number पर है contractual appointment eligibility जून 2023, ठीक है अच्छे तारीक को जो है ये publish हुआ है, इसको आप download कर लेंगे, और download करने के बाद जो पेज ओपन होगा, जो कि मैंने आप लोगों को अभी बहुत अच्छे से detail में दिखा दिया है, इसी के last में, छे पेजों की PDF फाइल है, जिसमें से जो फिफ्ट पेज जो है, वह है आपका bio data form रहेगा, ठीक है, इसको जो है, आप क्या करेंगे, डाउनलोड करके, इसको फिल करके और आपको interview के time में लेके जाना है,